नमस्कार दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं। उसके पहले अगर चैनल पे आप नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बिना कुछ सोचे समझे वो लाल वाला बटन दबा दीजिए, ठीक है। और वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, लाइक तो छोड़िएगा मत, लाइक पक्का करिएगा, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। देखो bank Nifty की बात कर लेते हैं। bank Nifty में पहले डेली टाइम फ्रेम में देखेंगे, फिर पंद्रह मिनट के चार्ट में देखेंगे क्या करना है। देखो ये जो मेरी ये लाइंस है ये सब सपोर्ट है, ठीक है। ऊपर जाने के बाद ये सपोर्ट है, ये एरिया सपोर्ट है। अभी आगे आने वाले समय में क्या कर सकता है, देखो अब धीरे से ये भी सपोर्ट बन गया इसका, ठीक। अब अगर ये सपोर्ट बन गया तो आपको क्या लगता है कि ये स्टॉक ऊपर जाएगा, सॉरी bank Nifty ऊपर जाएगा? ये ऊपर इसलिए जा रहा है क्योंकि ये भैया खींच रहे हैं, एच डी एफ सी भाई साहब, ये जो यहाँ पे बैठे हुए हैं ना, यही इनको खींच रहा है पूरा ऊपर। आप मान के चलो ये रेजिस्टेंस पे है एच डी एफ सी। अगर ब्रेकआउट आया, अगर ये एच डी एफ सी का ब्रेकआउट आया यहाँ पे, तो समझ लो अच्छा खासा इसका स्पाइक करेगा bank Nifty. लेकिन अगर ये फिर यहाँ पे जाके और फिर सेल ऑफ आया तो क्या होगा, एक ही दिन में bank Nifty धड़ाम हो जाएगा। तो मेरे हिसाब से कि एक ट्रैप जोन बना रहा है यहाँ पे bank Nifty. देखो यहाँ पे आया, देखो किस तरीके से हैंडल बनाया, यहाँ पे आया फिर ऊपर गया और सेम ही पैटर्न में यहाँ पे आके फिर ऊपर जाने के लिए ट्राई कर रहा है। अगर ऐसा हुआ, अगर इस लेवल को ब्रेक करेगा तब तो ये ऊपर जाएगा, लेकिन अगर कहीं ये ऊपर जाके यहाँ से ऊपर गया और फिर ये ऊपर जाने के लिए यहाँ पे गया और फिर इस तरीके से पैटर्न बना दिया तो सीधा आएगा ऐसे ऐसे। फिर, फिर एक बड़ी कैंडल देखना आप, उस दिन बड़ी कैंडल दिखेगी, इसकी आधी कैंडल बन सकती है। तो इस तरीके से यहाँ पे मुझे ट्रैप जोन लग रहा है, इसलिए मैंने अपनी सारी पोजीशन स्क्वायर ऑफ कर दी। केवल मेरे IT में स्टॉक्स हैं और फार्मा में, दो ही सेक्टर में मेरे स्टॉक्स पड़े हुए हैं, बाकी बैंक से सारा क्लोज कर दिया मैंने। मुझे ये लग रहा है कि यहाँ से ये ट्रैप बना रहा है और ये यहाँ से bank Nifty गिरने वाला है, ऐसा लग रहा है, क्योंकि मैं कोई भगवान तो हूँ नहीं, प्रिडिक्शन जो कर दूं बस वही यथार्थ सत्य हो जाएगा। लेकिन देखो जो लग रहा है माहौल, माहौल यही लग रहा है कि ऊपर ऊपर गया, ठीक है। देखो ऐसे सपोर्ट लेते हुए, सपोर्ट लेते ऊपर चला गया, लेकिन अब ये जो बना रहा है माहौल उस तरीके से कि एक तरीके से इस टाइप का जोन बना के मुझे लग रहा है इसे गिरने गिरना चाहिए यहाँ पे। पहला तो इसका नियर टर्म टारगेट जो होगा इक्यावन आठ सौ और दूसरा इक्यावन एक सौ पचासी। इस लेवल पर मुझे लग रहा है कि bank Nifty को जल्द से जल्द पहुंचना चाहिए। ऊपर की अपसाइड तभी होगी जब इसको क्लोज, इसको क्रॉस करेगा, ये जो है इसको जब ब्रेक कर देगा तभी, नहीं तो कल देखते हैं अगर इस जोन के ऊपर ओपन होता है तो ये हो सकता है bank Nifty ऊपर जाए, इसको एज ए रेजिस्टेंस हिट करे फिर नीचे आए, और अगर यहाँ पे डाउन आता है तो हो सकता है सपोर्ट यहाँ मिले और ऊपर जाके फिर नीचे ट्राई करे। तो इस तरीके से bank Nifty ट्राई कर सकता है कल के दिन में। अगर Nifty की बात करें तो Nifty भी सेम ही ऐसा माहौल बना दिया। देखो ये सीधा ऐसे चार्ट चलता चला जा रहा है, ठीक। और फिर ये ये वाला जो माहौल बनाता है ना, इसमें क्या होता है, फॉल ही आता है ज्यादातर। तो मुझे भी लग रहा है कि Nifty ऐसा बना रहा है जोन कि बस अब हो गया, बहुत एक्सटेंड कर लिया, रिटेलर को फंसाने की ट्राई हो रहा है। तो मुझे ऐसा लगता है कि Nifty यहाँ से गिरेगा। अगर मान लो ये इस तरीके से यहाँ पे गिरा, इस लेवल पे सपोर्ट बनाया, इस लेवल को अगर तोड़ दिया तो बहुत खतरनाक गिरेगा, फिर इस लेवल पे सीधा आएगा, ठीक है। लेकिन अगर यहीं पे सपोर्ट लेके ऊपर चला गया तो फिर तो कुछ कह नहीं सकते। बट अगर इसको ब्रेक करके, इसको ब्रेक कर दिया, ये अगला सपोर्ट जो है चौबीस हजार है, एक सौ तेईस पॉइंट अगर ब्रेक किया यहाँ से, तो आप मान के चलो अगला पड़ाव यहाँ से चार सौ पॉइंट Nifty करेक्ट होगा, ठीक, सडन की बात है, क्योंकि चार्ट इस तरीके से बना हुआ है। आप देख लो ना, इस तरीके से चार्ट बनता चला गया, यहाँ से इस पैटर्न को गया, इसको क्लोज किया, फिर सीधा गया, फिर ये जाते जा रहा है। तो अगर गिरेगा तो जहाँ पे नियर टर्म सपोर्ट है उसको लेके आएगा, उस पर थोड़ा सपोर्ट लेगा और फिर हो सकता है कि वो रोक ना पाए और फिर गिर जाए, इस तरीके से फॉल हो सकता है। मतलब सीधी कैंडल नहीं बनेगी, तो आप ऐसे कैंडल ऐसे बनती है ना, जब Nifty गिरता है ऐसे गिरता है, फिर ऊपर जाता है, फिर क्योंकि यहाँ बायर आते हैं, फिर यहाँ पे सेलर आ जाते हैं और फिर ये नीचे आता है, फिर ऊपर करके ऐसे ना, तो हायर लो और लोअर हाई यही बनाता चला जाएगा नीचे, ठीक है। ओके, तो ये है Nifty की एनालिसिस। क्यों Nifty गिरेगा? तो IT में बहुत जोरों की अभी तेजी चल रही है। मैंने अपनी जो भी IT बीस लिया था उसको सोल्ड कर दिया, क्योंकि ये देखो ये रेजिस्टेंस एरिया है, यहीं पे आके थोड़ा सेल ऑफ आया है। नहीं आपको विश्वास है तो इसको देख लो, ये कितना गया था ऊपर, ये अपने रेजिस्टेंस पे मैंने मार्क करके ऑलरेडी रखा है, मैंने आज नहीं ड्रॉ किया है, पहले से मार्क करके रखा है। इस पे आया जैसे ये देखो इतनी बड़ी सेलिंग आ गई यहाँ पे, इतनी कैंडल खाली हो गई। तो सिंपल सी बात है, अब रेजिस्टेंस पहुंचा है IT भी, तो थोड़ा वहां पे रुकेगा, थोड़ा कंसोलिडेट करेगा और जो भी वीक सेक्टर मिलेंगे उनमें सेलिंग आएगी। तो मुझे लग रहा है कि आने वाले टाइम में Nifty bank Nifty में सेलिंग आने वाली है और उसकी प्रिपरेशन कर रहे हैं जो बड़े बड़े इन्वेस्टर हैं। रिटेलर ऊपर जाके हो सकता है लालच करके फंसता चला जाएगा और फिर उसको निकलने का मौका नहीं मिलेगा। तो मुझे लगता है कि अभी भी मार्केट टाइम दे रहा है, यहाँ पे निकलने का चांस है। अगर जो ना निकले तो ना निकले भाई, ठीक है, उसमें क्या कर सकता है कोई। बाकी इसमें कोई भी मैंने एडवाइस नहीं दी आप लोगों को कुछ भी बाई करने के लिए, सेल करने के लिए, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बात करके आप कीजिएगा, ठीक है। ये डिस्क्लेमर है। तो अगर चैनल पर आप नए आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।